एलो फ्रेंड्स कुलेश की चन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बहुत ही स्वादिस्ट सूजी की पूरिया बनाएंगे इसे बनाने के लिए है एक कप सूजी नमक लेंगे टेस्ट के नुसार जीरा पौडर लिया है अधा चम्मच कसुरी मेथिली है अधा चम् सब्सक्राइब नमक लेंगे टेस्ट के नुसार जीरा पौडर डाल देंगे बारिक कटा हुआ धनिया कसुरी मेथि हरी मिर्च हरी मिर्च का चाहिए तो आप पेस्ट भी डाल सकते हैं और इसमें डाल लेंगे अध्रक सबी चीजों को अच्छे से पहले मिला लेंगे और इ थोड़ थोड़ा पानी डालेंगे और इस पूड़ी बनाने के लिए हमें बारिक सूजी का लेना है अगर हमेरे पास मूटी सूजी है तो उसे हम ठोड़ा सा पानी डाल के तो थोड़ा दर के लिए तो थोड़ा थोड़ी वहाउफ्ट हो जाएगी और कोशिश करी कि इसक बारिक सूजी का उपयोग करें बिल्कुल जरा जरा से पानी डालेंगे तो इस तरीके से हमें इसका दो तयार करना है बहुत ज्यादा हमें इसे सक्त दो तयार नहीं करना है सॉफ्ट ही रहना चाहिए अब इसे हम 15 मिनिट के ढख देंगे तो 15 मिनिट में सूजी हमारी फूल क तो इसे हमें आदे घंटे के लिए ढख के रखना होगा ताकि वह अच्छे से फूल के सेट हो जाए तो इसे हम 15 मिनिट के रख देते हैं सूजी को हमने 15 मिनिट ढख के रख लिया था और यह अच्छे से से सेट हो गया है साथ ही हम एक कड़ाही चड़ा लेंगे और उसमें कि एक लेंगे और हम चड़ी पेल का स्वयल लगा लेंगे और इसे हमें पूढया भी ले लेनी जाए है कि कि पुणिया मनें तयार कर ली है तेल भी गर्म हो सक Miller है अब अलभी नौल कर लेंगे और केपड़ी के निकाल एक प्री के अच्छा इस तरीके के остр看看reteट और इसे पलतई ने से ऊबाइज arrow एल सब्सक्तिर कर देगे के त्यारें KAR बार को होड़ाएंगे dazu र में दनी बहुत ही स्वादिस्ट सूजी की पूरी बन के त्यार है हलका सा इस तरीके से दबाएंगे तो फूल के उपर आ जाती है पूरिया हमारी सारी पूरिया हमने बना के त्यार कर ली है स्वाधिस्ट सूजी की पूरिया बनके त्यार है इसे हम कोई भी ग्रेवी वाली सबजी के साथ सुखी सबजी के साथ छोले के साथ सर्व कर सकते हैं इस तरीके से बनाए अगर आपको में रेस्पी अच्छी लगी इसे लाइक जरूर करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद